नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। मिथुन राशि 22 मार्च से लेकर 28 मार्च 2022 तीन बड़े परिवर्तन होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मिथुन राशि वाले जातकों के लिए मार्च महीने का चौथा सप्ताह यानी कि 22 मार्च से लेकर 28 मार्च 2022 तक का समय कैसा रहेगा, आपका करियर कैसा रहेगा, बिजनेस व्यापार कारोबार कैसा रहेगा, पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा, एजुकेशन कैसा रहेगा, स्वास्थ्य कैसे रहेगा, लव लाइफ कैसी रहेगी, विदेश की यात्राएं, धन की स्थिति, कारोबार की स्थिति कैसी रहेगी इन सात दिनों में। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दिन की शुरुआत कैसी होगी, फिर बात करेंगे ग्रहों की स्थिति कैसी रहेगी इन सात दिनों में। दिन की शुरुआत चैत्र माह के कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि से और अंत एकादशी से होगी और चंद्रमा तुला राशि, वृश्चिक राशि, धनु और मकर राशि में गोचर करेंगे इन सात दिनों में। और यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर शनिदेव आपके अष्टम भाव पे रहेंगे, शुक्र और मंगल की युति भी बनी रहेगी। नवम भाव पे मिथुन राशि को आपके देवगुरु बृहस्पति और आपके राशि के स्वामी बुध ग्रह की युति बनी हुई है। और दसम भाव पे सूर्य जो कि ग्रहों के राजा माने जाते हैं, इनकी गोचरी स्थिति रहेगी इन सात दिनों में। राहु वृषभ में, केतु वृश्चिक राशि में रहेंगे। अब चूंकि यहाँ पर मिथुन राशि को चंद्रमा आपके पंचम भाव पे, छठे भाव पे, सप्तम भाव पे और अष्टम भाव पे गोचर करेंगे, तो सप्ताह के अंत में चतुर्ग्रही योग का निर्माण भी होगा और तीन बड़े परिवर्तन भी आपको दिखाई देंगे। तो ये थी तमाम ग्रह गोचरी स्थितियां, इन्हीं के आधार पर जानेंगे कि आपके लिए यह सप्ताह कैसा रहेगा, यह साप्ताहिक राशिफल कैसा रहने वाला है मिथुन राशि के जातकों। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं मिथुन राशि के जातकों कि आपका करियर और बिजनेस व्यापार कारोबार कैसा रहेगा। देखिए मिथुन राशि के जातकों, इस सप्ताह चूंकि चंद्रमा पंचम भाव पे गोचर करेंगे तो देखिए सप्ताह के शुरू में ही आपको शिक्षा के मामले में और नौकरी के मामले में विशेष लाभ होगा। हालांकि नौकरी की बात कर रहे हैं शुरू में और फिर हम बिजनेस व्यापार कारोबार की बात करेंगे। तो देखिए नौकरी में प्रमोशन को लेकर, पद प्रतिष्ठा मान सम्मान को लेकर बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी। तो बड़े परिवर्तन यहाँ पर देखिए आपको स्थानांतरण के योग भी बन रहे हैं। पहला स्थानांतरण के योग बनेगा, यानी कि आपकी नौकरी में परिवर्तन दिखाई देगा। पहला परिवर्तन आपको नौकरी के क्षेत्र में दिखाई देगा मिथुन राशि को। और यहाँ पर देखा जाए तो ये स्थानांतरण आपके लिए लाभदायक भी रहेगा। मन चाही जगह पर आपका स्थानांतरण हो सकता है। पद प्रतिष्ठा मान सम्मान जो रुका हुआ था वो मिलता नजर आएगा। बड़े अधिकारियों से संबंध बेहतर होंगे। उच्च अधिकारी आपके कार्यक्षेत्र में आपकी मदद करेंगे, सहयोग देंगे और ये आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो स्थिति काफ़ी बेहतर होगी। हर संभावनाएं आपके पक्ष में रहेंगी इस सप्ताह में। तो मिथुन राशि का कारोबार का भी विस्तार कर सकते हैं। बिजनेस व्यापार और कारोबार में विशेष लाभ होगा। खासकर मिथुन राशि को आपको बिजनेस व्यापार में भी कोई नए चेंजिंग कर सकते हैं, परिवर्तन देखने को मिलेगा। बिजनेस व्यापार में चेंजिंग कर सकते हैं। रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। धन इनकम संपत्ति में वृद्धि होगी। कई महत्वपूर्ण चीज़ों का लाभ मिलेगा। और मिथुन राशि को निश्चित तौर पर कहा जाए तो स्थितियाँ काफ़ी अच्छी रहेगी। धन के मामले में बहुत अच्छी स्थिति रहने वाली है।
रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, लॉटरी सट्टा से विशेष लाभ होगा। आपकी इनकम पहले की अपेक्षा काफ़ी ज़्यादा रहने वाली है, पहले की अपेक्षा ज़बरदस्त रहने वाली है। मिथुन राशि को निश्चित तौर पे कहा जाए तो पार्टनरशिप में बिजनेस व्यापार कारोबार करते हैं तो विशेष लाभ होता नजर आएगा, यानी कि यहाँ पर दुगने रफ्तार के साथ आप तेजी से विकास करेंगे। बैंकिंग के क्षेत्र से भी आज यानी कि आपको इस सप्ताह लोन के रूप में बड़ा परिवर्तन होगा, लोन मंजूर होगा। जो लोन काफ़ी समय से रुका हुआ था वो लोन मंजूर होगा, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मिथुन राशि को और आपके वित्तीय मामले में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। चूँकि विशेष लाभ होगा इस सप्ताह 22 मार्च से 28 मार्च 2022 तक का समय बहुत अच्छा रहेगा मिथुन राशि को। अब यहाँ पर छठे भाव पे जब गोचर करेंगे 23 मार्च को चंद्रमा, तो 23 और 24 मार्च को आपको थोड़ी सावधानी भी बरतनी होगी। यहाँ पर आपको अपने प्रतिद्वंदियों से थोड़ी सावधानी बरतनी होगी। कुछ गुप्त शत्रु आपके काम काजों में रुकावट पैदा कर सकते हैं, ऋण कर्जों से परेशानी हो सकती है या फिर नौकरी में भी कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। आप हो सकता है मनचाही जगह पर परिवर्तन ना हो, ये भी हो सकता है, या उच्च अधिकारी या फिर आपके जो सहयोगी काम करने वाले उनके साथ किसी बात को लेकर खटपीट भी हो सकती है। तो थोड़ा सा आपको 23 और 24 मार्च के दिन जरूर सावधानी बरतनी है। लेकिन 25 और 26 और 27 मार्च के दोपहर तक आपको, यानी कहा जाए तो आपके सप्तम भाव पर जब चंद्रमा गोचर करेंगे तो यहाँ पर आपको अपने पार्टनर में अगर बिजनेस व्यापार करते हो तो लाभ होगा। जीवन साथी से आपको सहयोग प्राप्त होगा, जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे, जीवन साथी से मतभेद खत्म होंगे, जीवन साथी आपके साथ नज़दीकियाँ बढ़ाएंगे, उनके साथ बहुत ही अच्छी स्थिति रहने वाली है। तो मिथुन राशि को यहाँ पर जैसे ही अष्टम पे थोड़ा जाएंगे तो यहाँ पर भी परिवर्तन होगा, आपके कार्य क्षेत्र में परिवर्तन होगा, यानी कि गाड़ी वाहन चलाते हैं तो यहाँ पर भी आपको थोड़ी सी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, वाद विवाद हो सकता है। तो कुछ ना कुछ परिवर्तन जरूर इस सप्ताह आपको देखने को मिलेगा। मिथुन राशि को चेंजिंग होगा, इसलिए थोड़ी पहले से देखिए सावधानी भी बरतनी होगी। कंपटीशन की तैयारियां कर रहे हैं एग्जाम की तो उसमें लाभ होगा। पारिवारिक जीवन में कुछ मामले ऐसे हैं जो सुलह हो सकते हैं। अब यहाँ पर देखा जाए तो जो अभी अविवाहित जातक है उनके लिए बड़ा परिवर्तन होगा। जो विवाह में देरी हो रही थी या फिर विवाह तय नहीं हो पा रहे थे, समस्याएं आ रही थी, तो उनके लिए नए रिश्ते आएंगे, उनके लिए बड़ा परिवर्तन होगा। ये सप्ताह नए शादी की चर्चाएं होंगे, शुभ मंगल कार्य होंगे, धार्मिक कार्यों का आयोजन हो सकता है। साथ ही साथ आपके घर में कथा वार्ता हो सकती है, बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा, माता पिता के साथ अनबन दूर होगी। अगर बात करें जीवन साथी की तो जीवन साथी के साथ भी बड़ा परिवर्तन होगा। जो अभी तक विवाद चल रहा था, जो अभी आपके साथ खटपट या फिर अनबन चल रही थी, वो दूर होगी और एक दूसरे से सहयोग प्राप्त होगा। संतान प्राप्ति के रूप में बड़ी खुशखबरियाँ प्राप्त होगी इस सप्ताह। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो स्थिति काफ़ी होगी संतान को लेकर। तो आपको सप्ताह के शुरू में ही पहले से 22 यानी कि मार्च को ही आपको विशेष खुशखबरी मिलेगी संतान को लेकर, शिक्षा को लेकर, और आपकी लव लाइफ अच्छी रहेगी। लव पार्टनर कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे।
उनके साथ ढेर सारी मीठी मीठी बातें होंगी, खूबसूरत वक्त बिताने का मौका मिलेगा। पहले की अपेक्षा काफ़ी अच्छा वक्त बिताने का मौका मिलेगा। लव लाइफ अच्छी रहेगी, लव पार्टनर के साथ ढेर सारी मीठी बातें होंगी, अच्छा खूबसूरत पल बीतेगा और पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में भी आप प्रदर्शन अच्छा कर पाएंगे। पढ़ाई लिखाई की तैयारियों में जुटे हुए इसमें आपका एग्जाम चल रहा है तो विशेष उसमें लाभ प्राप्त होगा। जो तैयारियां आपने की है उस तैयारियों को बखूबी तरह से आप कर पाएंगे। और स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से थोड़ी आपको ध्यान रखना है, जैसे कि आपको तेईस चौबीस मार्च को थोड़ा स्वास्थ्य का ध्यान रखें। उसके बाद आपको 27 मार्च के दोपहर और 28 मार्च को स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखें। गाड़ी वाहन का प्रयोग कम करें, वरना गाड़ी वाहन में समस्याएं आ सकती है, चोट चपेट लग सकती है, तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। यानी अपने मन को एकाग्रचित करके ही आपको आगे बढ़ने की ज़रूरत होगी। किसी भी कार्य में आप ज़्यादा जल्दबाजी ना करें, धैर्य से काम लें तो काफ़ी अच्छा होगा। कुल मिला के कहा जाए तो आप जितना ज़्यादा हो सके उतना ही आप यानी कि कार्य करें, अपने शरीर का भी ध्यान दें इस सप्ताह में। मिथुन राशि को ये जो साप्ताहिक राशिफल आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, यानी कि तीन बड़े परिवर्तन हो रहे हैं करियर में, बिजनेस व्यापार में, घरेलू जीवन में। और यहाँ पर देखा जाए तो परिवार में साथ ही साथ समाज में मान सम्मान बढ़ेगा और राजनीति में कुछ बड़े परिवर्तन देखने को मिलेंगे, बड़े पद मिल सकते हैं, घर परिवार के लिए सुख साधनों में वृद्धि करेंगे। अब अगर कुछ इंपॉर्टेंट उपाय की बात करें तो देखिए मिथुन राशि को विष्णु सहस्त्र स्तोत्र का पाठ करें, गणेश भगवान को दुर्वा की माला पहनाएं और गरीब निर्धन को दान करें। यथा योग संभव हो तो भगवान की पूजा जरूर करें, भगवान विष्णु जी की, कृष्ण भगवान की पूजा करें तो विशेष लाभ होगा। तो ये था मिथुन राशि वाले जातकों के लिए साप्ताहिक राशिफल, यानी 22 मार्च से 28 मार्च 2022 तक का राशिफल। तो दोस्तों जाते थे वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिएगा। जय शनिदेव।